आप लोगों को एग्जाम देने से अगर आप रूल को फॉलो नहीं करोगे ICAI आपको रोक देगा जनवरी 2025 एग्जाम देने से। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट, आज लास्ट डेट है टेस्ट सीरीज में 40% डिस्काउंट का, तो देर नहीं करना है, जल्द से जल्द टेस्ट सीरीज में इनरोल कर लेना, चाहे CA इंटरमीडिएट या CA Foundation का। इसके बारे में वीडियो के लास्ट में बात कर लेते हैं। CA Foundation का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 12 जनवरी से, इंटरमीडिएट का 11 जनवरी से, ग्रुप 1 का, ग्रुप 2 का 17 जनवरी से। आपके स्क्रीन पे डेट शीट शो कर रहा हो, चाहो तो थोड़ा बैक करके देख सकते हो। रही बात की एग्जाम फॉर्म फिलिंग, 10 नवंबर से फाउंडेशन और इंटरमीडिएट जनवरी 2025 का स्टार्ट हो रहा है, तो बच्चों 10 नवंबर को डिटेल वीडियो आ जाए विथ लेट फाइन। आखिरी डेट होगा 26 नवंबर एग्जाम फॉर्म फिल करने का। देखो एग्जाम फॉर्म फिल करने से अभी मेरे पास जो डाउट आ रहा है, कल के डेट में मैं किसी को रिप्लाई नहीं किया, मैं थोड़ा सा बिजी था पूजा में। तो जो बच्चे फाउंडेशन जनवरी 2025 में एग्जाम देने वाले 1 सितंबर 2024 तक रजिस्ट्रेशन किए होंगे तभी जाकर के एग्जाम दे सकते हैं। इसके अलावा रिपीटर आराम से एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हाँ, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। अगर आपका क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अगर एसएसपी पोर्टल पे अपडेट नहीं है तो अपडेट कर दीजिए। अगर सबसे पहले ये सोचना है क्या हमारे पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट है, इंटरनेट वाला आएगा तो उसको अटेस्ट करवा लीजिएगा सीए से, नहीं तो स्कूल प्रिंसिपल से। ओरिजिनल होगा तो सीधा अपलोड कर देना। पहला चीज़ सोचना है क्या हमारे पास क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट है, अगर जवाब होगा हाँ तो क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट को अपडेट कर दो। अगर क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट नहीं होगा तो क्लास ट्वेल्थ का तो एडमिट कार्ड होगा। ये दोनों में से कोई एक चीज़ अपडेट करना, और लिखा हुआ दोनों में से कोई चीज़ अपडेट नहीं करोगे ICAI आपको एग्जाम देने से रोक देगा। आपका एडमिट कार्ड फाउंडेशन का रिलीज नहीं होगा। आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं, पैसा बर्बाद हो जाएगा। बेटर है एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद भी आप अपडेट कर सकते हैं, लेकिन कम से कम एक महीना पहले आप अपडेट कर दीजिए। ये डाउट आना ही नहीं चाहिए। जो रिपीटर है, जिनका ऑलरेडी अपडेट है, क्या बार बार करें? एक ही काम को 50 बार करने का जरूरत होता है क्या? नहीं। जो बच्चे का नहीं अपडेटेड है उनको अपडेट करना, जिनका ऑलरेडी क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो एडमिट कार्ड अपडेट है, रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो। अगर जिनका अपडेटेड नहीं है और वो अपडेट नहीं करेंगे उनका CA Foundation का एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा, वो एग्जाम में अपीयर ही नहीं कर सकते। इसी तरीके से CA इंटरमीडिएट जनवरी 2025 वाले बच्चे ध्यान से सुनना बातें को। मुझसे गलती से भी लास्ट डेट मत पूछ लेना कि क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या एडमिट कार्ड अपडेट करने का क्या है, वो मुझे नहीं पता है। लेकिन आपको एग्जाम फॉर्म फिल करने से पहले करना है तो अच्छी बात है, नहीं तो एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद कर दीजिए, लेकिन डिले नहीं करना। मेरे हिसाब से आपको कर देना चाहिए 26-27 नवंबर तक। अगर नहीं करोगे बाद में जाकर के आपका क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड या नहीं तो मार्कशीट नहीं अपडेट करोगे। जिनका अपडेटेड है दोबारा नहीं करना, जिनका नहीं है वो नहीं करेंगे। हर अटेम्प्ट में बहुत सारे बच्चे का एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होता, वो एग्जाम देने से रोक देता है ICAI। ये बात को आप क्यों नहीं समझते? देखो जो CA Foundation पास करके इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन किया उनको कुछ भी चीज़ अपडेट करने का ज़रूरत है नहीं। वैसे उनको सिर्फ और सिर्फ ये ध्यान रखना है कि एक मई 2024 तक उनका रजिस्ट्रेशन का इंटरमीडिएट कोर्स का पेमेंट हो गया, हो जाना चाहिए। अगर हो गया होगा तो वो अपीयर कर सकते हैं जनवरी 2025 में। दो मई को किए होंगे तो वो नहीं अपीयर कर सकते। इसके अलावा रिपीटर आराम से अपीयर कर सकते। वाह, इंटरमीडिएट वाले बच्चे ये चीज़ सुन करके तो झूमने लगे होंगे। लेकिन बच्चों जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन की है, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट एंट्री का मैं बात कर रहा हूँ, फाउंडेशन पास करने वाले बच्चे इग्नोर करें वीडियो को यहीं से। देखो कुछ बच्चे डायरेक्ट एंट्री सीएस रूट से और सीएमए रूट से लिए होंगे, उनको कुछ भी चीज़ अपडेट करने का जरूरत नहीं है। कुछ बच्चे ग्रेजुएशन बेसिस पे लिए होंगे, वो फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट कर दिए होंगे, उनको दोबारा से कुछ भी चीज़ अपडेट करने का जरूरत है। लेकिन जो बच्चे प्रोविजनल किए फाइनल ईयर में, उनको फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट करने का जरूरत है। यानी कि फाइनल ईयर का मार्कशीट सबको सिंगल, एक से लेकर के सिक्स सेमेस्टर तक का। अगर ईयरली कॉलेज है तो first year, second year, third year सबका सिंगल पीडीएफ बना करके अपडेट कर दो। रही बात, मैं ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। रही बात कि जो लोग सिर्फ और सिर्फ प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन किए हैं, यानी कि फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट नहीं किया, उनको अपडेट करने का जरूरत है। अगर मान लेते हैं वो अपडेट नहीं करेंगे, एग्जाम फॉर्म तो फिल कर सकते हैं, बाद में थोड़ा दिन और लापरवाही करेंगे, ICAI रोक देगा आपको एग्जाम देने से, आपको सीए इंटरमीडिएट का एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा। गलती से भी डाउट नहीं आना चाहिए, क्या फाउंडेशन पास करके जो इंटरमीडिएट में गए, क्या उनको भी ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपडेट करने का जरूरत है? कुछ अपडेट करने का जरूरत नहीं, क्योंकि आप फाउंडेशन पास करके इंटरमीडिएट में गए हो, रिलैक्स होकर के सिर्फ पढ़ाई करने का जरूरत है अगर आपको जनवरी 2025 पास करना है तो। स्टूडेंट्स 40% डिस्काउंट का आज लास्ट डेट है, तो देर नहीं करना है। DIW40 coupon code use करना है फाउंडेशन और इंटरमीडिएट टेस्ट सीरीज के लिए जनवरी 2025 लेटेस्ट बैच टेस्ट सीरीज का मैं बात कर रहा हूँ, जल्द से जल्द इनरोल कर लेना है। 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जो लोग Chartered Studies को फॉलो करते हैं उनको पता होगा नॉर्मली 20% का डिस्काउंट मिलता है। तो बच्चों देर नहीं करना, अगर आपको फाउंडेशन का टेस्ट सीरीज में इनरोल करना है या इंटरमीडिएट के टेस्ट सीरीज में इनरोल करना है, जल्द से जल्द 40% का डिस्काउंट का बेनिफिट आपको उठाना है। तो जो बच्चे पास करते हैं उनके घर पे ट्रॉफी मेडल तो जाता ही जाता है। इसके अलावा रैंक होल्डर, इस बार तो रैंक होल्डर के को मिलने वाला है लैपटॉप, तो देर नहीं करना है बच्चों, आपका भी नाम इसमें आ सकता है। आपके मन में डाउट आ सकता है रैंक होल्डर को लैपटॉप कब मिलेगा, सितंबर 2024 कल के डेट में मिलने वाला है, मैं खुद अपने हाथों से देने जा रहा हूँ। बाकी हमारे पास Chapterwise tests सीरीज है, फास्ट ट्रैक टेस्ट सीरीज है, यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज है, सारा पेपर चेक होकर के मिलता है। 2 से 3 दिन में एमसीक्यू का रिजल्ट विद इन ए सेकेंड आ जाता, दिक्कत कोई भी नहीं है। सारे बैच में क्या बोलते हैं, मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, मॉक टेस्ट का 2-2 सेट। इसके अलावा all India ranker time to time आकर के गाइड करने वाले हैं, तो बच्चों देर नहीं करना, ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें।